नमस्कार दोस्तों अगर आपके बालों के जड़ने के समश्या है या फिर आप अपने जड़ते वालों से प्रेशान हो तो ये वीडियो आपके लिए है जी हां दोस्तों आपका श्वागत हमारी यूटूब चैनल में इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क लिए करना ना भूले ताकि हमारे आने वाली लेटिस्ट वीडियो की जानकरी आपको मिल सके दोस्तों आज का टोपिक बहुत इंट्रेस्टिंग टोपिक है जैसा कि देखा जाता है कि छोटी उम्र में ही बालों का जड़ना या फिर बालों का पक जाना एक आम समश्या है तो आज मैं इसी परेशानी को ध्यान में रखते हुए आपके लिए एक ऐसा जबर्दस्तन उसका लेकर आया हूँ जिसके माद्यम से आप केवल साथ दिन में ही अपने जड़ते बालों को रोक सकते हो साथ ही 15-20 दिन बाद में ही अगर आपके बाल जड़ चुके हैं तो न के फूल आते हैं दोस्तों इन फूलों में ऐसे कई क्वालिटी ऐसे कई गुन पाये जाते हैं जो अपने जड़ते बालों को रोक सकते हैं साथ ही अगर आपके बाल उड़ चुके हैं तो उनको भी दूबरा से रिकवर करने का काम करते हैं ता यह दोस्तों मैं बताता हूँ आपको 60-70 gram कनेर के फूल लेने हैं चाये वो यलो कलर के हो या फिर वो लाल गुलाबी कलर के हो आपको 60-70 gram कनेर के फूलों को लेकर के छोटे- oni कर लेना है अब आपको दोस्तो एक लिटर सरसो का तेल या फिर ओलिव ओल हो या फिर नारियल का तेल हो जैसा भी आपके पास उपलब्ध हो इस तेल को गरम करना है जब तेल गरम हो जाएं तब आपको इसमें 60-70 गराम ये फूलों के टुकड़े उसमें डाल देना है जब तेल अच्छे से गरम हो जाएं के कनेर के फूल जब जलने लग जाएं जल के बिल्कुल काले हो जाएं तब आपको ये तिल उता लेना है ठंडा कर लेना है और ठंडा जाओ या फिर आप सुबह ना कि आ जाओ उसके बाद में आप अपने बालों पर इस तेल का इस्तेमाल करें आपको केवल 2-3 मिनित तक इसकी मालिश करनी है बिलकुर साधर अनुश्का है दोस्तों आप इसका लगाता एक महीने तक उप्योग करें आपके नए बाल भी आना श